Dixon Technology एक ऐसा स्टॉक जो काफी फेमस है रिटेल इन्वेस्टर में, और ये स्टॉक ने बम्पर रिटर्न दिया है। पिछले पाँच साल में हर साल 96% ग्रोथ है, यानी हर साल ऑलमोस्ट डबल हो रहा है। चार सौ रुपए का स्टॉक जो पाँच साल में पहले मिल रहा था, आज अभी ग्यारह हजार चार सौ के आसपास घूम रहा है। तो क्या है इस डिक्सन में, और ये स्टॉक हमने आगे भी कवर किया था, लेकिन आज हम लोग थोड़ा डिटेल में देखेंगे कि लास्ट क्वार्टर में कैसा रिजल्ट रहा और यहाँ से भी क्या एक बड़ा Upside दिख रहा है, क्योंकि ये काफी इन्वेस्टर की फरमाइश थी। तो ये इस, अ, स्टॉक के बारे में पूछा गया था। विमलेश मल्होत्रा, डेस्ट्रो ने, अ, राजू एंड अंकिता ने पूछा है कि भाई Dixon Technology का पूरा एनालिसिस किया है। तो चले पूरा एनालिसिस करते हैं। तो पहले हम लोग समझते हैं कि कंपनी करती क्या है, थोड़ा बेस में बता देता हूँ, फिर हम लोग देखेंगे कि हर एक डिपार्टमेंट कैसा रन कर रहा है और यहाँ से किस तरह से प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ सकती है या नहीं बढ़ सकती है, स्टॉक प्राइस यहाँ से ऊपर जाएगा कि नहीं, पूरा विस्तार में हम लोग देखेंगे। तो चलिए ओपन करते हैं। बाय द वे, अगर आप चाहते हो कि आपका कोई StockReview किया जाए तो प्लीज कमेंट बॉक्स में डालिए, अगर नहीं हो तो, तो भी मैं कमेंट बॉक्स को मैं हर रोज हर वक्त मैं रिप्लाई करता हूं, तो वहां मैं आपको बताऊंगा कि क्या है और will take it if possible, will make a video on that also. चलिए Dixon Technology की जब हम बात करते हैं, ओवरऑल अगर हम लोग उसका परफॉर्मेंस देख ले पिछले कुछ सालों का, तो आप देखो सेल्स ग्रोथ 10 साल का 32% CAGR है, which is very good. Even if you see तीन साल का 40% है, current year it is good. आपको भी पता है बजट में पीएलआई स्कीम जो आई है उसके वजह से बहुत बड़ा बेनिफिट मिलने वाला है डिक्सन को। कंपाउंडेड प्रॉफिट तीन साल का 39%, वेरी गुड रिटर्न। ओके, तीन साल का भी 32 है और इस साल का 56% चल रहा है अभी। जब हम लोग स्टॉक प्राइस सीएजीआर की बात करें, जैसे मैंने बोला पांच साल से 97% से ये कंपाउंडेड सीएजीआर रिटर्न दे रहा है, हर साल डबल हो रहा है। एक साल का 183%, तीन साल का 39%, दैट शोज के किस तरह का बम्पर रिटर्न डिक्सन ने ओवर द टाइम दिया है। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो बहुत ही अच्छा है, तीन साल का 39, आरओसी भी आई थिंक अराउंड 37-38 चला, which is quite good. So ये सब पैरामीटर्स बहुत ही अच्छे हैं डिक्सन के। तो पहले तो ये और डिटेल में समझते हैं। पहले हम लोग कोई भी अगर आप एनालिसिस करते हो किसी स्टॉक का, इवन ये फंड हम लोग हमारे सर्विस में भी यूज करते हैं, जब हम लोग रिकमेंडेशन सर्विस जो हम लोग प्रोवाइड करते हैं, we are SEBI registered firm, so हम लोग प्रोवाइड करते हैं, तो वहां भी हम लोग यही मेथोडोलॉजी यूज करते हैं, जहां हम लोग पहले देखते हैं कि कंपनी करती क्या है और उनके कौन से डिपार्टमेंट और उसमें फिर प्रॉफिटेबिलिटी कैसे आने वाली है। तो जैसे डिक्सन की हम लोग बात करें तो डिक्सन एक जैसे, अ, one of the largest you can say LED manufacturer in India. Okay, 35% of India requirement वही फुलफिल कर रहा है अभी। इवन जब हम, अ, देखते हैं कि भाई ओडीएम प्लेयर में भी वो लाइटिंग एंड में भी कैपेसिटी ऑलमोस्ट बहुत सारे एसकेयूज में ऑलरेडी है।
uh, around 160 models in the semi automatic category. The company is the largest port, product portfolio ranging 6 kgs to 14 kgs. तो बहुत ही कहते हैं ना कि अच्छी capacity and over the time उन्होंने ग्रो भी काफी किया इन सब सेगमेंट में। बिजनेस मॉडल की जब बात करते हैं तो उनके दो मेन मॉडल है, एक है ओईएम जो ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग, दूसरा है ओडीएम यानी ओरिजिनल डिजाइन मैन्युफैक्चरिंग। ओईएम क्या होता है कि ओईएम एक्चुअली एक एग्जीक्यूशनर हो जाता है जो सिंपली प्रोडक्ट को असेंबल करके कस्टमर को दे देता है, तो वो एक डिपार्टमेंट है उनका। और दूसरा जो ओडीएम है जहाँ उनके खुद के प्रोडक्ट होते हैं, उनके खुद की डिजाइन होती है। So scratch, so they produce a product in scratch, basically including the design and selection, यानी पूरा आर एंड डी से लेके सब कुछ वही करते हैं। अब जब ओडीएम होता है, जब खुद की डिजाइन होती है, ऑफकोर्स आपका मार्जिन ज्यादा होगा ना, असेंबली में इतना ज्यादा नहीं होता है, तो ओडीएम में हमेशा ज्यादा मार्जिन होगा, तो वहां भी वो लोग अभी काफी फोकस कर रहे हैं। हम लोग अगर रेवेन्यू स्प्लिट की बात करें कि इनका रेवेन्यू कौन से कौन से प्रोडक्ट से आ रहा है, सो कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स से 25% आ रहा है, सबसे मैक्सिमम वहां से आ रहा है, 12% लाइटिंग प्रोडक्ट से आ रहा है, होम अप्लायंस से 7%, सॉरी सबसे ज्यादा तो मोबाइल फोन से आ रहा है, 60% आ रहा है मोबाइल फोन से, okay, and mobile in EMS and security system से 3%। तो mobile is number 1, second is consumer electronics, third is lighting product. तो ये मेन टेन, तीन डिपार्टमेंट है जो आप कह सकते हैं कि 90% उनका ही है, बाकी सब में भी है लेकिन इतना नहीं है। ओके, तो, अ, मोबाइल फोन में ऑलरेडी पीएलआई स्कीम जो, अ, बजट में अनाउंस है उसके वजह से भी उनको फायदा होने वाला है। मोबाइल फोन आपको भी पता है ना, over the time no it is going to grow. तो देखो मोबाइल सेट नहीं पड़ेंगे लेकिन उसकी सर्विसिंग एंड नो नए नए कहते हैं रिप्लेसमेंट और वो सब तो आते रहेंगे, क्योंकि 140 करोड़ में से 120 करोड़ लोग के पास तो ऑलरेडी मोबाइल है, लेकिन ग्रोथ अच्छा रहेगा इस डिपार्टमेंट में। तो अगर हम लोग, अ, वो, अ, यहाँ अगर हम देखते हैं कि भाई क्वार्टर टू क्वार्टर कैसा ग्रो है, तो year on year consumer electric में 3%, लाइटिंग प्रोडक्ट्स में 2%, होम अप्लायंसेज में 18%, लेकिन जो सबसे बड़ा ग्रोथ हुआ है वो है मोबाइल एंड ईएमएस सिस्टम है, ओवरऑल 101। तो मोबाइल एंड ईएमएस जो है, जो उनका मेन है 60% जो उनका शेयर है उसमें, वहीं मैक्सिमम उनका ग्रोथ हो रहा है। Okay, and even quarter to quarter also 68%, so such a massive jump, and that's why you can see ये स्टॉक क्यों इतना अच्छा परफॉर्म करे, क्यों ये स्टॉक नीचे गिरता नहीं है, क्योंकि सेगमेंट वाइज में अगर आप देखो जहां उनका मेन प्रोडक्ट है, जहां उनका हीरो प्रोडक्ट है, वहीं वो लोग बहुत ही अच्छी तरह से ग्रो कर रहे हैं। गाइज ये थोड़ा एक्सटेंसिव हम लोग रिसर्च कर रहे हैं, क्यों-, लेकिन इससे ये अगर आप वीडियो एंड तक देखो तो आपको काफी हद तक पूरा डिक्सन का कैसे रेवेन्यू मॉडल है, कैसे प्रॉफिटेबल बढ़ती है, वो सब पूरा पता चलेगा। अभी हम लोग देखते हैं कि चलो ये सब तो हमने देखा कि भाई सेल सबसे ज्यादा हो रही है मोबाइल में, लेकिन अभी हम लोग देखें कि हर एक डिपार्टमेंट से वो कमाते कैसे है। तो अगर हम लोग कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स की अगर हम लोग बात करते हैं तो उनका जो ईबीटा मार्जिन, ईबिट मार्जिन Earning before interest and tax, okay, तो वो क्यों जरूरी है? क्योंकि उसी मार्जिन से आप अगर आपने लोन लिया तो इंटरेस्ट कट होगा, बाद में वो सब कट होगा, ओके, टैक्सेशन भी कट होगा। सो बेसिकली अगर हम लोग यहाँ देखें तो अराउंड 3.4 के आसपास है कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स का ईबिट मार्जिन। जब हम लोग देखें कि भाई आ, इसका कितना है, लाइटिंग का कितना है, तो लाइटिंग में around you can say that six and half, तो थोड़ा ज़्यादा है, कंज्यूमर से ज़्यादा है लाइटिंग में। जब हम लोग बात करते हैं कि भाई मोबाइल बिजनेस में कितना है, तो मोबाइल में थोड़ा कम है, अराउंड 3.3, अ, लेकिन ठीक है क्योंकि वो बल्क में होता है, ओके, तो उनका बेसिकली बल्क में वॉल्यूम में बिकते हैं। सिमिलरली होम अप्लायंस में सबसे ज़्यादा है अराउंड 10 टू 11, लेकिन यहाँ है ना ओडीएम ज़्यादा होता है, यहाँ खुद की डिज़ाइन होती है। मोबाइल फ़ोन में नॉर्मली डिज़ाइन खुद की ना, तो वो असेंबली में भी जा सकती है। सिमिलरली जब हम देखते हैं कि भाई ओवरऑल पैट ग्रोथ कैसा रहा, पैट ग्रोथ अगर आप देखते हो ना तो ये ये आप देख सकते हो किस तरह से पैट ग्रोथ हुआ है, ज़बरदस्त ग्रोथ हुआ है quarter to quarter, quarter to quarter, and even growth year on year भी एक अच्छा सा का अच्छा खासा ग्रोथ है। सो पैट और ये सब देख के तो ऐसा लगता है कि भाई इस ये कंपनी परफॉर्म तो अच्छा कर रही है, लेकिन अभी हमको देखना है कि भाई इनका फ्यूचर कैसा है। देखो एक होता है प्रेजेंट जो आपने देख लिया कि हाँ भाई ठीक ठाक है, बहुत अच्छा रिटर्न दे रही है, ग्रोथ भी है, लेकिन फ्यूचर भी देखना बहुत ही जरूरी है। तो नेक्स्ट दो साल में they are planning to have a basically ramp up on the mobile phone volumes. Again, however, growth beyond mobile either in IT hardware and export will be a key monitor. तो यहाँ वो बहुत ही मोबाइल में बहुत ही एग्रेसिव होने वाले हैं, यहाँ से ग्रोथ काफी एग्रेसिव प्लान है इनके। Similarly targeting almost 25 to 30 million, यानी दो ढाई करोड़ से तीन करोड़ स्मार्टफोन शिपमेंट का वो लोग सोच रहे हैं कि ये टारगेट करेंगे। In addition to ramp up existing additional 2 million quarter volumes are expected. So वो basically come from smart to deal, वो, वो बेसिकली क्वार्टर टू से चालू होगा। तो ये बड़ा टारगेट है इनका जो आने वाला है कमिंग सालों में, तो यहाँ से एक रेवेन्यू जनरेशन अच्छा होगा। अगेन आईटी हार्डवेयर सेगमेंट है, company has indicated signing two more customer, तो वहां भी वो लोग प्लान कर रहे हैं, लेकिन हाँ फोकस मोड ज्यादा मोबाइल पे आ रहा है। सिमिलरली अगर हम लोग बात करें तो इलेक्ट्रिक मैन्युफैक्चरिंग सर्विस सर्विसेज में ना उनका एसेट टर्नओवर ज्यादा, उनका आरओसी ऑलमोस्ट 38% है। जैसे मैंने बोला आरओसी 38 यानी क्या बात है, सही में कंपनी ने ना कहते हैं हर एक पैरामीटर्स हर एक मैट्रिक्स पे खड़ी उतर रही है, तब भी आपका आरओसी ऐसा आता है, ऐसे नहीं आता है। आरओई, आरओसी अगर आपका 20-22% के ऊपर है, यानी आप कहीं ना कहीं सही काम कर रहे हो, कहीं ना कहीं आपकी प्रॉफिटेबिलिटी से, कहीं ना कहीं आपके प्रोडक्ट, अ, कहते हैं ना सिलेक्शन सही है, कौन से बेचने, क्या सर्विस प्रोवाइड करनी है, तभी ये आ सकता है और आप कॉस्ट ऑप्टिमाइजेशन कर रहे हो। Company has both substantial order across sector, reflecting strong and ongoing है। तो देखो at the end of the 140 crore की पब्लिक है यार, डिमांड तो रहने वाली है, रिप्लेसमेंट भी रहेंगे और यहाँ कोई दिक्कत नहीं है। ऑफकोर्स वो एक्सपोर्ट तो करेंगे, छोटे-छोटे कंट्रीज में वो एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं, लेकिन इंडिया में ही इतनी डिमांड है तो उनको कहीं और जाने की जरूरत नहीं। लेकिन हाँ, एक्सपोर्ट मॉडल तो ये कंपनी हर पैरामीटर्स में आगे आ रही है। लेकिन हाँ, जब हम उनका पी रेशियो देखते हैं 130, 140 के ऊपर है, तब जाके आई थिंक 160 है, तो तब जाके डर लगता है यार ये कुछ ज्यादा एक्सपेंसिव है। लेकिन क्या होता है कि जब प्रॉफिटेबिलिटी आते हैं तो कंपनी एक्सपेंसिव ही आपको वैल्यूएशन मिलेगी, क्योंकि सब लोग इस कंपनी में घुसना चाहते हैं। सिमिलरली अगर हम लोग मैनेजमेंट फोरकास्ट की बात करें तो government PLI scheme support and robust order indicate substantial demand. तो पीएलआई स्कीम जो आ रही है वो भी काफी हद तक, देखो क्या होता है कि एक टेलविंड आता है। टेलविंड कब आता है कि जब गवर्नमेंट भी सपोर्ट करने लगता है। तो यहाँ गवर्नमेंट का भी सपोर्ट है, गवर्नमेंट भी चाहती है कि मैन्युफैक्चरिंग या असेंबली और ये सब जो है इंडिया में हो, और बाहर की ब्रांड भी जैसे एप्पल इंडिया में आ रहा है, ठीक है, एप्पल ने काफी आई थिंक 12-13% वो अभी मैन्युफैक्चरिंग और असेंबली यहाँ इंडिया में ही कर रहे हैं। वैसे वो गवर्नमेंट चाहती है कि जैसे चाइना ने ये मॉडल बहुत अच्छी तरह से यूज किया था, एक मैन्युफैक्चरिंग हब बने थे, low cost manufacturing hub. Similarly क्या इंडिया भी with such a 140 crore no population can we become a manufacturing hub, और इन सब के वजह से they always give attention to all this type of manufacturing hub, और उनको पीएलआई स्कीम होती है, किसी के त-, और तरह से भी वो इंसेंटिवाइज करते हैं, सो प्रोडक्शन इंडिया में बढ़े और जिसके वजह से आमदनी इंडिया में हो रेदर देन लोग बाहर जाके करें। करेक्ट, गवर्नमेंट चाहते कि बाहर की ब्रांड आए, लेकिन बाहर वाले भी मैन्युफैक्चरिंग यहाँ करे, असेंबली यहाँ करे, तो वहाँ डिक्सन और वो सब बहुत ही हेल्पफुल रहते हैं। Again manufacturing under partnership of Samsung, okay, Samsung for Tizen OS, commence Google TV से। अब ये देखो 32 inches to 85 inches launch in quarter four in previous year, यानी वही तो बोल रहा हूँ कि ये सैमसंग यहाँ आके आपका बेसिकली कमेंट्स करे, मैन्युफैक्चरिंग करे, असेंबली करे, वही चाहते कि बाहर की कंपनी यहाँ के, और तब Dixon Technologies जो इंडियन कंपनी वो बाहर की कंपनी के साथ कोलैबोरेट पार्टनरशिप करके नो एक अच्छी खासी नो कंपनी क्रिएट कर सकती है और एट द एंड अच्छा खासा रॉबस्ट ऑर्डर बुक भी ला सकती है। अगेन होम अप्लायंस की हम लोग बात करें थे, वो फुल्ली ऑपरेशनल है। Infrastructure Tirupati in Dehradun receive national accreditation board. तो बेसिकली होम अप्लायंस में जहाँ मैक्सिमम मार्जिन है, 11% के आसपास मार्जिन है, 10 से 11, वहाँ वो कॉन्सेंट्रेट, क्योंकि वहाँ अगर 3 गुना मार्जिन है आपके मोबाइल फोन से, अगर वहाँ थोड़ा भी प्रोडक्शन हाई जाता है तो इनको डायरेक्टली बेनिफिशियल हो सकता है।
सिमिलरली लाइटिंग डिवीजन की बात करें तो वो driven, driven on board flood lights and street lights में वो लॉन्च करने वाले हैं। ये आपको ये फ्लड लाइट स्ट्रीट लाइट्स जो होती है। Similarly mass companies commence mass production of 5G fixed wireless access devices including both outdoor and indoor unit with Nokia. तो 5G आ रहा है और बहुत ज़बरदस्त आ रहा है, आगे जाके डिमांड बढ़ेगी। जैसे 2G चला गया, 2G है अभी, वोडाफोन अभी भी 2G चला रहा है, लेकिन वोडा अभी कोई 2G देखता नहीं, अभी 4G की ही बात होती है और आगे जाके 5G ही की बात होगी और 4G आउटडेटेड होगा और ये आगे जाके आएगा तो उसमें भी वो लोग basically 5G fix wireless access devices पे वो काम कर रहे हैं। दूसरा पॉइंट आपको ध्यान में रखना है वो है कि two new global notebook brands, notebook जो बनाती है are in process of signing, यानी डिजिटल नोटबुक की बात करें, वो नॉर्मल नोटबुक की बात नहीं कर रहे, पेन पेपर वाली की बात, डिजिटल नोटबुक जो बड़े ग्लोबल ब्रांड है वो उनके साथ कोलैबोरेशन करने वाली है एंड प्रोसेस में ही है। अगेन उनका प्रोडक्शन क्वार्टर वन से नेक्स्ट फिस्कल ईयर से स्टार्ट होगा। तो गाइस ये सब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो आपको ध्यान में रखने जब आप ये कंपनी एनालाइज करते हो। और फ्यूचर प्रोजेक्शन जैसे फ्यूचर प्रोसेस काफी अच्छा है जो मैंने आपको जिस तरह से दिखा है कि काफी सारे इनिशिएटिव ले रहे हैं। अभी हम लोग देखते हैं कि भाई Dixon Technology बाकी सब कंपनियों के साथ कैसा खड़ा है, वैल्यूएशन कैसा है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, क्योंकि भाई स्टॉक तो आपको लेना है, कौन से प्राइस में लेना है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे बड़ा पॉइंट जो आ जाता है कि भाई इसका पी अभी 162 खड़ा है, यार 162 पी तो बहुत ही हाई है, किसी लेवल पे ये कम नहीं बोल सकते। इंडस्ट्री 48 है, अब बाद में अरहम टेक्नोलॉजी देख लो, पिसगोल वाइजैक टेक देख लो, सबके 38 48 चल रहे हैं, लेकिन ये भाई साहब वहां बैठे हैं क्यों? क्योंकि ग्रोथ दे रहे हैं, एक टाइप की मोनोपोली टाइप है इस वहां। लेकिन क्या ये सस्टेनेबल है? देखो दो चीज आती है, आप या तो आप डिक्सन कभी भी गलत रिजल्ट, गलत यानी कम रिजल्ट अगर दिखा है तो वो दूर जाएगा, सडनली आप 10-20% ड्रॉप देखोगे वो स्टॉक में। तो इस पी पे it has to perform continuously very very well, तब जाके आपकी प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ेगी और तब जाके ये वैल्यूएशन जस्टिफाई होगा। आर ओ ई 24 है, आर ओ सी 28 है, ठीक है, क्वार्टर वन का तो 38 था, ये पूरे साल का होता है। और ईवी बाई ईबीटा 82 है, बहुत ही एक्सपेंसिव, आर ओ ए 6.4 है, जबकि सामने आप देखो इसका तो माइनस है, अर्जन का 25 है, पीसकर का अच्छा है। तो ये दो कंपनी का अगर देखो ना तो उसके सामने तो ये आपको एक्सपेंसिव ही लगेगी।
लेकिन इसका ट्रैक रिकॉर्ड है, ठीक है। सिमिलरली अगर हम लोग सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ की वो सब अगर बात करते हैं तो आप देखो कि ऑलमोस्ट 39-32% प्रॉफिट ग्रोथ हो रहा है, रिटर्न 38% है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट क्वार्टर क्वार्टर में नेट प्रॉफिट इसलिए कम होता है क्योंकि ये बिजनेस ही ऐसा है, जैसे मोबाइल उनके 60% होता है शेयर, तो वहाँ मार्जिन कम होता है, इसलिए दो ढाई परसेंट पे ही ये लोग काम चलाते हैं, बाकी सब इनको मार्जिन इतना मिलता नहीं है, ठीक है। तो current C N P divide by sale is almost 3 times. So अगर तो अगर हम लोग ये सब देखें तो एक चीज तो तय है कि यहाँ नो वैल्यूएशन बहुत हाई है और कुछ अनदर रिस्क आपको ध्यान में रखना है कि भाई वॉलेटिलिटी मोबाइल बिजनेस में काफी रहेगी। Okay, again weakness in lighting and electronic division में आई तो प्रॉब्लम है। Again margin reverting to lower levels reducing ODM contribution. तो अगर ओडीएम ओरिजिनल डिजाइन मैन्युफैक्चरिंग अगर बेसिकली uh, कम हो जाता है तो आपके मार्जिन बहुत कम है। देखो ओडीएम एक ऐसा डिवीजन है, जैसे मैंने दो सेगमेंट बताए, एक है ओईएम और एक ओडीएम, ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग और ओरिजिनल डिजाइन मैन्युफैक्चरिंग। ओडीएम में ज्यादा आपको मार्जिन मिले क्योंकि आपका खुद का डिजाइन है, जबकि ओईएम में कम होता है। तो अगर ओडीएम का प्रोडक्शन कम हो गया तो ओवरऑल आपका मार्जिन नीचे जाएगा, क्योंकि ओईएम में तो ऑलरेडी मार्जिन कम है। तो ये एक पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। सो ओवरऑल ये अगर हम लोग यहाँ बात करें, हम लोग at the end of the day कि भाई कैसा लग रहा है कंपनी के बारे में, so over looking at this one thing I can give you surety कि कंपनी में कोई ऐसा नहीं है कि भाई प्रॉब्लम है या वो है, बहुत ही स्मूथ सेलिंग चल रही है, प्रोडक्शन अच्छा है, सेल्स अच्छा है, पीटी अच्छा है, रेशियोज अच्छे दिख रहे हैं, आगे जाके सपोर्ट है। ओनली द प्रॉब्लम बहुत ही भाग चुका है। 168 का पी इज नोवेयर, लाइक 82 का ईवी बाई ईबीटा, ठीक है, प्राइस टू बुक वैल्यू भी बहुत ही हाई है। तो ये सबसे पता है कि वैल्यूएशन तो हाई है। अब इस लेवल पे लेना चाहिए कि नहीं, तो हाँ थोड़ा अगर डीप्स आता है तो आप सोच सकते हो, लेकिन अगर आपने ये स्टॉक लेके रखा है आई थिंक आपको बेचना नहीं चाहिए, क्योंकि जब एक अच्छी खासी कहते हैं ना रैली दिखती है कोई स्टॉक में, I think one should wait. And the currently some bull run, ये, ये थोड़ा बुल रन चल रहा है, वो सब कुछ अच्छा चल रहा है, तो हाँ थोड़ा वो ये रशिया सॉरी ये येन के ट्रेड और यूएस का मामला जो हो गया रिसेशन का, वो बात अलग है, मिडल ईस्ट में कोई प्रॉब्लम ना आए तो बात अलग है, लेकिन ओवरऑल मेरे हिसाब से ये स्टॉक को बने रहना चाहिए। अगर आपके पास ऑलरेडी है, बेचने की कोई जरूरत नहीं, रखना है तो स्टॉप लॉस 20-25% नीचे रख दो। अगेन गाइज ये सिर्फ सजेशन है, I am a SEBI registered research analyst, लेकिन आप खुद अपना रिसर्च करके फिर ही इन्वेस्ट करना है। Okay, disclaimer from interview. अब ये स्टॉक्स हमारे पोर्टफोलियो में नहीं है, हमारे मॉडल पोर्टफोलियो में नहीं है, और हमने ये रेकमेंड नहीं किया। हाँ, मेरे कोई क्लाइंट ने लिया हो तो मुझे पता नहीं है, अब मेरे पास तो नहीं है, जस्ट मैं आपको बताऊं क्योंकि हम लोग भी रिकमेंडेशन सर्विस प्रोवाइड करते हैं, और आपको उसके बारे में ज़्यादा जानना है तो लिंक दी गई है नीचे, आप वो क्लिक करके हमारा Masterclass ज़रूर अटेंड कर सकते हैं।
तो overall guys this is what I wanted to tell you. Dixon थोड़ा बाय करने में थोड़ा देख लेना भाई, हाई पीई है लेकिन प्रॉफिट ग्रोथ अच्छा है और अभी बने हो अगर स्टॉक है तो please please maintain, I think no need to sell currently. So आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर अच्छा लगा है तो do like and share this video to everyone. हम लोग बहुत मेहनत करते हैं आपके पास ये सब रिसर्च, हर रोज कोई ना कोई स्टॉक में रिव्यू करता हूँ। आपको चा, आप चाहते हो कि कोई StockReview तो कमेंट बॉक्स में जरूर डाल देना, आई विल रिव्यू इट। और आई नॉर्मली मैं आंसर हर एक क्वेश्चंस का देता हूँ जो भी कमेंट बॉक्स में डालते हैं, ठीक है। स्टॉक रिलेटेड, सेक्टर रिलेटेड कुछ भी आप डाल सकते हैं। चलिए, so thank you very much for watching guys and I will see you tomorrow with any other good stock, okay, review के लिए। चलिए, see you then, bye bye.